हाल ही में नस्लीय टिप्पणी करके विवादों में घिरने वाले सैम पित्रोदा ने इंडियन ओवरसीज कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है। इस बीच आपको बता दें कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी के पति रॉबर्ट वाड्रा ने सैम पित्रोदा के बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि सैम पित्रोदा ने जो भी बकवास की है, कोई आदमी जो इतना पढ़ा लिखा है वो कैसे इस तरह बोल सकता है। वो राजीव जी के इतने करीब थे, आप में समझदारी होनी चाहिए। और क्या कुछ कहा सुनिए।
मैं ऑलरेडी पॉलिटिक्स में हूँ, क्योंकि हर आदमी मेरे को पॉलिटिकल तरीके से ही देखता है, राजनीतिक तरीके से देखता है, हमेशा देखता है कि जो सवाल जवाब होंगे कि राहुल कहाँ रह रहे हैं और राहुल की सोच क्या है और आ, क्या चलता है घर में बातचीत, और जो भी है उम्मीद करते हैं कि आपके कहने से हर चीज़ हो जाएगी और आप आओगे तो सारी चीज़ बदल जाएगी। तो हर मेरा जब, जब से मेरा नाता हुआ है, सबने मुझे इसी तरीके से कोई उद्योगपति जैसे नहीं देखा है। उन्होंने देखा है कि मैं एक पॉलिटिशियन हूँ और जब आप इस परिवार के साथ होते हैं तो आपको with great power comes great responsibility, तो आपको हर कदम अपना सोच के चलना पड़ता है। जैसे मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूँ कि मिस्टर सैम पित्रोदा ने जो भी बकवास की है, बकवास की है। कोई आदमी जो इतना पढ़ा लिखा है कैसे ऐसे बोल सकते हैं? तो ये सारी चीज़ें, और वो राजीव जी के बहुत करीब थे, और जैसे आपको अगर एक मौका मिला है कुछ करने के लिए इस देश में, या आप इस परिवार के साथ हैं, तो आपको अपनी समझदारी से कदम लेना चाहिए, या जो बोल रहे हो समझदारी होनी चाहिए। और इतनी मेहनत कर रहे हैं राहुल, प्रियंका और पूरे कांग्रेस और कार्यकर्ता, और एक आपके स्टेटमेंट से उनको मौका मिलता है बीजेपी को ऐसे उछालने का, जो मतलब कि बेमतलब है, मतलब ज़रूरत ही नहीं है।
मेरा काउंटर क्वेश्चन है इसका, क्या आपको लगता है कि सैम पित्रोदा, जो कि आजकल सोशल मीडिया बहुत हावी है, लोगों के हाथों में है, आपको लगता है सैम पित्रोदा बीजेपी के इशारे पे कर रहे हैं ये सब?
तो <laughs> नहीं जी, क्या होता है कि जब कोई रिटायर हो जाता है ना और दुनिया के किसी कोने पे बैठे हो, आपको अपनी पुरानी यादें आती हैं, तो आप चाहते हो कि मेरा नाम भी उछलना चाहिए इसमें, मेरा नाम भी आना चाहिए इसमें, जो भी हो रहा है ज़रूर आ सकता है, पर आप आके यहाँ लोगों के बीच में उनकी मुश्किलें समझो, उसके बारे में बात करो, जो इस, आ, इस, इस गवर्नमेंट ने जो गलत किया है उसके बारे में बात करो और वो बुलंद करो जो मतलब गलत गलतियाँ हुई हैं इनसे। पर आप अगर वहाँ बैठे हुए और अपने सोफे पे बैठे हुए कुछ भी बोल रहे हो, बकवास है, मतलब मुश्किल है। और उनको रिटायर कर दिया, मैं बहुत खुश हूँ। और मैंने खुद लिखा उनको और मैंने खुद बोला कल कि ये बिल्कुल गलत है, पहले कुछ बोल रहे हो जो सोच नहीं है कांग्रेस की, और अब आप फिर कुछ और बोल रहे हो, इससे पहले कि और कुछ बोले इनको रिटायर ही कर दीजिए, वही वही सही रहेगा मेरे ख्याल से, तो ये सही है। बाकी मैं कह रहा हूँ अपने लिए कि हाँ ज़रूर हर कदम सोच के चलना पड़ता है, पर ज़रूर मैं खुश हूँ कि मैं देश के और दुनिया के ऐसे लोगों से मिला हूँ जिनसे मैंने सीखा है, और ज़रूर सोनिया जी और सोनिया जी से सीखा मैंने बहुत, और उनका आशीर्वाद होगा। जब कांग्रेस चाहेगी तब मैं ज़रूर सक्रिय राजनीति में आऊँगा।
आप तैयार हैं?
मैं तैयार हूँ।
इसी तरह की तमाम खबरें और अन्य updates के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए PunjabKesari.com।